हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे SUNRISERS HYDERABAD VS PUNJAB KINGS के बीच में होने वाले आईपीएल के सैंतीसवें मुकाबले की। ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा बैट्समैन के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि मैच खेला जाएगा शारजाह में और आपको पता है शारजाह में कितनी इफेक्टिवली बैटिंग होती है। अभी आपने देखा out of form Virat Kohli भी परफॉर्म करते हैं, पडिक्कल का भी परफॉर्मेंस आता है, गायकवाड़ भी कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हैं और हर एक जो अच्छा बैट्समैन आज खेलने वाला है इस मैच में इन दोनों टीम से वो भी परफॉर्म करेगा, क्योंकि पास्ट में भी यही ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिला है। और जो अच्छे हिटर्स हैं, टॉप क्वालिटी हिटर्स हैं, उनको प्रमोशन भी शारजाह में मिलती है, क्योंकि शारजाह में अच्छा खासा एक्सपेक्टेशन रहता है एक्सप्लोजिव बैटिंग का। तो जो बैट्समैन आज खेलेंगे, जो एक्सप्लोजिव बैट्समैन है, खास करके पंजाब किंग्स से अगर हम देखें तो निकोलस पूरन, इसके अलावा SUNRISERS HYDERABAD से अगर हम देखें तो कई बड़े प्लेयर ऐसे हैं जो मैं अभी आपको वीडियो में बताऊंगा। आप वीडियो को पूरा देखिएगा और आप समझ जाएंगे शारजाह में जब मैच होगा तो आपको टीम कैसी बनानी है। बॉलर्स पे कम फोकस करेंगे और बैट्समैन पे ज़्यादा फोकस करेंगे, तभी इस मैच को जीत पाएंगे। जल्दी से चलते वेट नहीं करते हैं और देख लेते हैं क्या कुछ स्टैट्स हैं, कौन से प्लेयर परफॉर्म कर सकते हैं। तो गाइस दोनों टीमों के अगर आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें तो हैदराबाद ने बारह मैचेस को जीता है और पंजाब किंग्स ने मात्र पाँच मैचेस को जीता है। ऑन पेपर दोनों ही टीमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बट पंजाब की टीम कभी-कभी बल्कि most of the time choke कर जाती है। बहुत अच्छा खेलने के बावजूद भी ये विन नहीं कर पाते हैं। इनके साथ ये प्रॉब्लम हमेशा से रही है। तो थोड़ी सी मेरे हिसाब से जो फेवरेट रहेगी वो हैदराबाद की टीम रहेगी। हालांकि हैदराबाद पे भी आप ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते, मिड ऑर्डर इनका भी थोड़ा सा इसी टाइप का है। बा, बाकी बॉलिंग हैदराबाद की बहुत क्लासिक है। यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे पहले हैदराबाद के प्लेयर्स के रिकॉर्ड की, तो बहुत छोटा सा वीडियो है इसलिए ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। सबसे टॉप क्वालिटी बैट्समैन आपके पास अवेलेबल जो है वो है डेविड वार्नर। रिसेंट फॉर्म बहुत तगड़ा है और अपोजिशन टीम के खिलाफ जो रिकॉर्ड है वो तो अनमैचेबल है। अगर आप देखें यहाँ पे तो पाएंगे कि हर एक मैच में पिछले सात आठ मैच से कंसिस्टेंसी क्या लेवल की मेंटेन करी है। मिनिमम पैंतीस की स्कोरिंग है, मैक्सिमम इक्यावन की स्कोरिंग है। इस मैच में शारजाह में भी आपको ऐसे ही कुछ देखने को मिलेगा और मेरे हिसाब से मिनिमम मिनिमम भी पैंतीस से ऊपर ही डेविड वार्नर लगाने वाले हैं। इवन आप चाहें तो इन्हें कप्तान भी कर सकते हैं। लोकेश राहुल और डेविड वार्नर आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग बैट्समैन रहेंगे, क्योंकि इनको प्लेटफॉर्म शारजाह का बहुत बेहतरीन मिलने वाला है बैटिंग करने के लिए। इस, इसके अलावा रिद्धिमान साहा ओपन करेंगे वार्नर के साथ, जिनके कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी चार मैचेस में दो बार स्कोरिंग दस से भी कम रही है और दो बार स्कोरिंग जो है वो अठारह अट्ठाईस तक भी गई है, बट उतनी कैपेसिटी इनके पास नहीं है। बट इस बैटिंग वेन्यू पर यह भी थोड़ा ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे सकते हैं। इसके बाद आते हैं केन विलियमसन पे, जो कि नंबर तीन पे एक्सपेक्टेड रहेंगे बैटिंग के लिए। बहुत ही टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है और स्किल्स बहुत ज़्यादा हैं इनके पास बाकी प्लेयर्स के मुकाबले, तो इनको भी आपको मस्ट अपनी टीम में रखना पड़ेगा। शारजाह में ये भी ब्लास्ट कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं मनीष पांडे, इनकी अगर हम बात करें तो ये भी ठीक ठाक खेलते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ 50 परसेंट मैचेस में स्कोरिंग छत्तीस या उससे ज़्यादा की रही है और टेक्निकली काफ़ी करेक्ट बैट्समैन ये भी हैं। तो इनको भी अगर आप टीम में ले पाएँ तो ज़रूर टीम में ले लीजिएगा। इसके बाद केदार जाधव आते हैं, कुछ खास फॉर्म कैरी नहीं करते, रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो मैक्स टू मैक्स पंद्रह बीस रन की इनिंग खेलते हैं, बड़ी इनिंग कन्वर्ट नहीं कर पाते। अभी तक पता नहीं टीम इनको क्यों इतना चांस देती है, बट फिर भी फ्रेंचाइजी के लिए ये पिछले दो तीन साल से काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। जिस फ्रेंचाइजी में जाते हैं वहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाते हैं। इसके बाद आते हैं अबुल समाद, टीम के टॉप हिटर रहेंगे ये। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था कि पंजाब की टीम में निकलस पूरन है, तो सनराइजर्स के पास भी अबुल समाद हैं जो अच्छी खासी हिटिंग कर सकते हैं और इनसे काफ़ी एक्सपेक्टेशन रहेगी। इनको प्रमोशन भी इस मैच में मिल सकती है और प्रमोशन नहीं मिली तो सोलहवें सत्रहवें ओवर तक इनको एक्सप्लोजिव बैटिंग के लिए ज़रूर प्रमोट किया जाएगा। लंबे लंबे छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं और शारजा में इनको मौका तो मिलेगा ही मिलेगा। इसके बाद आते हैं जेसन होल्डर, टीम के लिए मेन गेंदबाज बोल सकते हैं, पेस डिपार्टमेंट से काफ़ी एक्सपीरियंस होल्ड करते हैं, साथ साथ टाइम आने पे थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर सकते हैं, ये भी आपके लिए मस्ट है इस मैच में रहने वाले हैं। फिर आते हैं राशिद खान, दो सौ पचहत्तर इनिंग में तीन सौ बयासी विकेटें निकाल चुके हैं, स्पिन विजार्ड हैं, सबसे बढ़िया स्पिनर अगर बोलें पूरे टूर्नामेंट्स में तो सबसे टॉप क्वालिटी में यही प्लेयर आता है। इसको आपको हमेशा लेकर चलना है क्योंकि सनराइजर्स की तरफ से टाइमली रन्स भी बनाता है, इसके अलावा बॉलिंग भी बहुत कड़क करता है, आपको लेकर चलना ही है। भुवनेश्वर की बात करें तो रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं चल रही है, आप कह सकते हैं पचपन साठ परसेंट मैचेस में सक्सेस मिल रही है, बाकी में नहीं मिल रही है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी देखेंगे तो आखिरी इनके जो छः मुकाबले उसमें दो में नहीं चले और बाकी चार में चले हैं। सक्सेस रेट छियासठ परसेंट के आसपास का है, तो एवरेज पिक रहेंगे मेरे हिसाब से। फिर आते हैं संदीप शर्मा, पिछले मैच में अगर हम बात करें तो विकेटलेस गए थे और मोस्ट ऑफ द मैचेस में अभी रिसेंटली ये विकेटलेस ही जा रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ हालांकि ये बहुत बढ़िया रिकॉर्ड होल्ड करते हैं, आखिरी आप देख सकते हैं पाँच मैच में चार बार इनको दो दो विकेटें मिली हैं, इसलिए इस मैच में आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं, एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। फिर आते हैं खलील अहमद, इनकी अगर हम बात करें तो रिसेंट फॉर्म इनका वैसे उतना अच्छा नहीं चल रहा, बट बॉलिंग ठीक ठाक कर रहे थे फर्स्ट मैच में हमने नोटिस करी चीज़। प्लस अपोजिशन टीम के खिलाफ जो पिछले चार मैच खेले हैं उसमें एक बार विकेटलेस रहे, दो बार दो से तीन विकेटें तक निकाली हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, कम क्रेडिट में अवेलेबल हैं बट बहुत वैल्यूबल है। इसके बाद हम बात करते हैं पंजाब किंग्स की, तो के राहुल, मयंक अग्रवाल टॉप बैट्समैन है, कोई बताने की इसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। दोनों के हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे तो दोनों के हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अपोजिशन टीम के खिलाफ बहुत ही बेहतर है। नंबर तीन के पे इनके पास एडन मर्करम है, इनका बैटिंग एवरेज इकतीस का है, साउथ अफ्रीका के प्लेयर है और रिसेंटली इनका फॉर्म भी टी ट्वेंटीज़ में काफ़ी अच्छा देखा गया है। रिसेंटली इनकी बैटिंग देखेंगे तो 20-25 रन मिनिमम आपको लगा के दे सकते हैं। ज़्यादा बढ़िया हिटर तो नहीं है बट फिर भी अच्छी बैटिंग कर लेते हैं, आपको लेने चाहिए, अगर आप लेते हैं तो आपका फ़ायदा होगा। बट निकोलस पूरन की इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा रहेगी इस मैच में, क्योंकि ऐसे ट्रैक्स पे इनको प्रमोशन मिल सकता है बैटिंग में और ये अच्छी खासी बैटिंग करने के लिए जाने जाते हैं। तो मैं अपनी टीम में मस्ट have इनको रखूँगा और अपोजिशन टीम के खिलाफ इनकी रिकॉर्ड भी बहुत बेहतर है। इसके बाद दीपक हुडा की बारी आती है, ये भी काफ़ी बढ़िया हिटिंग इस टीम से कर लेते हैं और इस मैच में इनसे भी एक्सपेक्टेशन अच्छी खासी रहने वाली है शारजा पे। तो जो लोग डिफरेंशियल कुछ ट्राई करना चाहते हैं तो इनको ट्राई कर सकते हैं। लास्ट मैच में टीम ने इनसे बॉलिंग भी कराई थी तो वो भी एडवांटेज आपके पास रहेगा। हालांकि ओवरऑल स्टैट्स जो है वो दीपक हुडा के एवरेज रहते हैं तो सिर्फ ग्रैंड लीग की कुछ एक आध टीम में ही ट्राई करिएगा क्योंकि चलने के चांस बहुत ही कम रहेंगे। इसके बाद फेबियन एलन आते हैं, सीपीएल में काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर, बट जब आईपीएल में आए तो इनसे ज़्यादा ना बॉलिंग टीम करा रही है ना बैटिंग में कुछ ज़्यादा चांस मिलता है। तो एलन आई थिंक उतने अच्छे ऑप्शन आपके लिए नहीं रहेंगे, बट अगर इनसे टीम बॉलिंग पूरी करवा ले और बैटिंग में प्रमोट कर दे, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया हिटर माने जाते हैं, तो आपके लिए फैंटेसी में अच्छे खासे पॉइंट अर्न करके दे सकते हैं। फिर इनके पास ऑप्शन में आदिल रशीद है स्पिन डिपार्टमेंट से, हरप्रीत बरार हैं, ये दो प्लेयर जिसमें एक्सपीरियंस प्लेयर आदिल रशीद है, इनके साथ आप जाना चाहें तो जा सकते हैं। हरप्रीत बरार को मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करता, एस आर एच को कभी पहले फेस भी नहीं करा है, आदिल रशीद ने भी नहीं करा, बट रशीद का एक्सपीरियंस अलग लेवल का है। इसके अलावा बात करें अगर हम इनके पेस डिपार्टमेंट की तो मोहम्मद शमी, अर्शदीप सिंह, ये दोनों मस्ट हैव रहेंगे, दोनों डेथ में गेंदबाजी करते हैं, प्लस अच्छी खासी विकेट लेके जाते हैं पंजाब के लिए हमेशा से। इनके आप स्टैट्स वगैरह भी देख सकते हैं, ऑल टीम्स के खिलाफ जो परफॉर्मेंस है और अपोजिशन टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस है। ईशान पुरल की परफॉर्मेंस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, बट इन्होंने कभी एस आर एच को फेस नहीं करा, तो इनका पहला मुकाबला रहेगा एस आर एच के खिलाफ, तो इन पर मैं ज़्यादा भरोसा नहीं करूँगा। मेरा जो मेन अट्रैक्शन रहेगा वो अर्शदीप सिंह और मोहम्मद शमी की बॉलिंग रहेगी पंजाब की तरफ से, ये दोनों को ही आपको बस टीम में ले लेना है। तो ये एक शॉर्ट प्रीव्यू, हम जल्दी से DREAM11 Fan2Play की टीम देखते हैं, फिर वीडियो को एंड करते हैं। सो गाइस ज़्यादा बड़ा वीडियो को नहीं बनाएंगे, सीधी सीधी आपको टीम दिखा देते हैं। शारजा में मैच है तो मेरे ऑब्वियस कैप्टन जो रहेंगे वो लोकेश राहुल और डेविड वार्नर रहेंगे, फर्स्ट क्वालिटी बैट्समैन। इसके बाद अगर आपको ट्राई करना है तो केन विलियमसन और मयंक अग्रवाल भी आपके पास सेकंड क्वालिटी बैट्समैन में आ जाते हैं, जो भरपूर अच्छी खासी इनिंग शारजा में प्रोड्यूस करके आपको दे सकते हैं। यहाँ पे मैं मयंक अग्रवाल को नहीं ले, सॉरी मनीष पांडे को नहीं ले पाई क्योंकि मेरे पास क्रेडिट की कमी थी, बट फिर भी मैंने अबुल समाद को ले लिया है। आ, इस ट्रैक पे आई थिंक ये भी प्रमोट होंगे और अच्छे खासे फॉर्म में लग रहे थे पिछले मैच में, ये परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं बैटिंग से। फिर मैंने होल्डर को टीम में लिया है, मोहम्मद शमी, ईशान पोरेल, अर्शदीप सिंह को टीम में जगह दी है। ईशान पोरेल को मैंने थोड़ा सा क्रेडिट मेंटेन करने के लिए है क्योंकि मेरे पास आठ क्रेडिट में और कोई अच्छा ऑप्शन था नहीं, तो चार ओवर डालने वाले ईशान पोरेल जो हैं बढ़िया पेस बॉलर हैं, तो इनको मैंने टीम में ले लिया है। राशिद खान और खलील अहमद को भी मैंने टीम में जगह दी है। खलील अहमद को इनकी बॉलिंग की वजह से लिया है, प्लस इनकी जो आठ क्रेडिट थे उसकी वजह से भी लिया हुआ है। वरना मेरे जो देखिए मैं जो कोशिश करूँगा अदर टीम जहाँ पर मैं टीम बनाऊँगा, जैसे फ़ैन टू प्ले पे बनाता हूँ, तो बैटिंग को मोस्टली कवर करने की कोशिश करूँगा। जैसे मनीष पांडे को भी मैं लेने के ट्राई करूँगा, और भी जो अच्छे प्लेयर है जैसे निकलस पूरन के बारे में आपको बताया, उनको ट्राई करूँगा लेने के लिए। तो अभी ये मेरी ड्रीम इलेवन की टीम है, थोड़ी सी रिस्की रहेगी, बट इस क्रेडिट में मेरे हिसाब से यही बेस्ट टीम बन रही थी। अब हम बात करते हैं हमारी फ़ैन टू प्ले टीम की, जो कि हमारी मेन टीम है। सो गाइज ये है मेरी फ़ैन टू प्ले की टीम, जिसमें मेरे captain Lokesh Rahul, vice captain David Warner है। और यहाँ पे मेरे पास क्रेडिट की कमी नहीं थी फ़ैन टू प्ले पे, आपके पास सफिशिएंट क्रेडिट होते हैं, तो मैंने यहाँ पे मैक्स टू मैक्स बैट्समैन जो है उनको कवर करने की कोशिश करी है, जिसमें मैंने निकलस पूरन, लोकेश राहुल को ले लिया है, Aiden Markram, Manish Pandey, Mayank Agarwal, David Warner, Kane Williamson. आप देखिए मेरी टीम में कम से कम सात प्रॉपर बैट्समैन भरे पड़े हैं। इसके बाद अगर आप होल्डर को भी एज अ बैट्समैन काउंट कर लें तो आठ हैं, क्योंकि ये भी ठीक ठाक हिटिंग कर लेते हैं, प्लस बॉलर तो हैं ही हैं। तो यहाँ पर आप देखिए मेरी जो मेन कंसर्न रहेगी फ़ैन टू प्ले पे वो वही रहेगी, मैक्सिमम बैट्समैन को कवर करना और क्वालिटी बैट्समैन को कवर करना। कैप्टन मेरे जिसमें लोकेश राहुल है, वाइस कैप्टन मेरे जिसमें डेविड वार्नर है। बॉलिंग में मैंने बस टॉप क्लास प्लेयर्स को लिया है, जिसमें SRH की तरफ से राशिद खान है मोस्ट कंसिस्टेंट, और पंजाब की तरफ से मोस्ट कंसिस्टेंट प्लेयर जो रहेंगे अर्शदीप मोहम्मद शमी है, जो डेथ में भी आपको एडवांटेज देंगे अपनी बॉलिंग का। तो मेरी, मेरे हिसाब से ये टीम काफ़ी बढ़िया आपके लिए हो सकती है फ़ैन टू प्ले पे क्लासिक फैंटेसी खेलने के लिए। और इसके अलावा अगर आप चैलेंज फैंटेसी खेल रहे हैं तो आपको पता है दो तीन चार प्लेयर की आपको वहाँ पर टीम बनानी होती है चैलेंज फैंटेसी पे, उसमें आप बैट्समैन को ही टीम में प्रेफर कीजिएगा। अगर आप दो प्लेयर की टीम बनाएं, चाहे तीन प्लेयर की टीम बनाएं, चाहे चार प्लेयर की टीम बनाएं, क्योंकि बैट्समैन आपको शारजा में सबसे ज़्यादा पॉइंट दे सकता है, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखेंगे। और चैलेंज फैंटेसी खेलते समय भी आपको बिल्कुल इस चीज़ का ध्यान रखना ही है। सो गाइस, अब वीडियो को यहाँ पर करते हैं खत्म। एक शॉर्ट प्रीव्यू था, बट आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। इस मैच को अगर आपको खेलना है ना तो मेरे हिसाब से फ़ैन टू प्ले पे खेलिए, क्योंकि वहाँ पर इस टाइम काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स चल रहे हैं। साथ ही साथ आपको क्रेडिट का भी कोई इशू नहीं है, आप पूरी बैटिंग कवर कर पा रहे हैं और इससे अच्छी बेहतर बात आपके लिए कुछ नहीं हो सकती। जिनको नॉलेज नहीं है शारजा की, वो अपनी टीम में बॉलर्स ज़्यादा भर सकते हैं, बट आपको नॉलेज है तो ज़्यादा बैट्समैन लेकर जाइए और फ़ैन टू प्ले पे आप एकदम वन साइडेड टीम भी बना सकते हैं इस टाइप से, क्योंकि आपके पास क्रेडिट की कोई भी इशू नहीं है। बस आपको स्टैट्स देखना है, आपको पता करना है कौन से अच्छे हिटर्स दोनों टीम के पास अवेलेबल हैं, उनको टीम में लीजिए और आराम से फैंटेसी में विन करिए। जिन लोगों ने अभी तक फ़ैन टू प्ले पर रजिस्टर नहीं करा, FX Refer Code लगा के रजिस्टर कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको FX कोड लगाने के बाद बोनस, Free Entry, इसके अलावा डिपॉजिट ऑफर, गिव अवेज वगैरह बहुत कुछ मिलने वाला है। तो नीचे मैंने लिंक दे दिया फ़ैन टू प्ले का, वहाँ से ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और Refer Code में FX ज़रूर लगा दीजिएगा ताकि आपको बोनस वगैरह सब कुछ मिल जाए। आप FX फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे, वह वो आपके लिए एक अच्छी चीज़ रहेगी, क्योंकि हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ ऑफर तो मैं लेकर आता ही रहता हूँ। सो गाइस, अब वीडियो को यहाँ पर करते हैं खत्म। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिए और आगे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।